हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका exam study with job alert YouTube channel में। तो दोस्तों, जो हमने जो स्टेनोटाइपिस्ट post code 786 का जो एग्ज़ाम तेरह जो तेरह दिसंबर 2020 को हुआ था, तो उसका हमने ये Part -2 जो है वो लेकर आए हैं। पहला पार्ट अगर आपने नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो वो आपको चैनल की प्लेलिस्ट के वीडियो में जो है आपको जो है पहला पार्ट दिखाई देगा, तो जिसे हमने जो है अभी दो घंटे पहले ही जो है डिस्कस किया है। तो दोस्तों देखिए, एग्ज़ाम तो आपका ये स्टेनोटाइपिस्ट का जो है वो कैंसिल हो गया है। कुछ जो है वो इशू थे इसमें, जो सोलन में जो है आपको एक सेंटर था उसमें जो है ये आपको पता ही है सारा कि टीजीटी आर्ट का जो एग्ज़ाम था उसके बदले आपको स्टेनोटाइपिस्ट का जो है वो उन्होंने क्वेश्चन पेपर जो था वो स्टूडेंट्स को कुछ को आवंटित कर दिए थे। तो उस कारण से जो है ये Hpssc Hamirpur board ने तो एग्ज़ाम आपका कैंसिल कर दिया है, लेकिन इस एग्ज़ाम को जो है फिर से कंडक्ट करवाया जाएगा। तो दोस्तों आप सबसे पहले ये देखिए कि हमीरपुर बोर्ड किस लेवल के जो है वो क्वेश्चन पुट कर रहा है और किस प्रकार से जो है आपको तैयारी करनी चाहिए और आपने कितने जो है वो मार्क्स इस क्वेश्चन पेपर जो आपको ये दिया गया था इसमें आपने जो है वो क्वेश्चन ठीक किए। तो सबसे पहले अपनी तैयारी को आप आजमाइए कि आपकी तैयारी कितनी थी और मैक्सिमम कट ऑफ जो है वो कितनी जा सकती थी और कितना जो है आपने उसमें स्कोर किया। तो हम जो है इस एग्ज़ाम को जो है वो सॉल्व कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि पहला पार्ट हमने डिस्कस कर दिया और जिसमें हमने जो है आपको 68 तक जो है आपको 66 तक जो है प्रश्न जो इसमें करवाए गए थे वो हमने बता दिए हैं आपको। तो अब हम जो है वो 67 से लेकर जो भी प्रश्न है और कितने तक हैं ये, तो सिक्सटी सेवेंटी सिक्स तक 10 प्रश्न। तो ये जो है हम इन प्रश्नों को जो है वो किसी नेक्स्ट पार्ट में जो है वो आपके सामने डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये हम फुली सॉल्व करेंगे आपको, जिससे आपको ये पता लगे कि जो आपके प्रश्न है आपकी रीजनिंग कितनी पक्की है। तो इसमें हम नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो हम शुरू करते हैं अब 77 से। तो 77 प्रश्न अब हमारे पास करंट अफेयर के कुछ प्रश्न हैं। तो इसमें हम पहला प्रश्न अगर बात करें तो किस राज्य सरकार ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने लोगों की जो कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए लोगों की रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने के लिए जीवन अमृत योजना तो किस राज्य में जो है ये शुरू की गई है? तो इसका सही ऑप्शन जो है ऑप्शन ए है, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो है ये शुरू की गई है। और मध्य प्रदेश के आपने कमेंट कर कर बताना कि वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, तो ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना। नेक्स्ट प्रश्न, विश्व में कौन सी प्रथम एयरलाइंस है जिसने हाल ही में अपने यात्रियों के द्रुत प्रति जैव परीक्षण किए हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है आपका ऑप्शन डी, तो एमिरेट्स इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास कि कर्नाटक के जे अरुण कुमार को हाल ही में किस राष्ट्रीय पुरुष टीम का प्रधान कोच नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यूएसए। तो यूएसए में जो ए, का जो है वो आपको ये प्रधान जो कोच नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आया है, पुरुष की विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता 2021 की यजमानी कौन करेगा? तो इसमें जो है वो ऑप्शन आपका सही होगा ऑप्शन बी सार्बिया। नेक्स्ट प्रश्न, किस टेलीकॉम कंपनी ने हाल ही में पेटीएम के साथ रिचार्ज साथी समझौता किया है? तो ये किया गया है वोडाफोन ऑफ आ, आ इंडिया के द्वारा। तो वोडाफोन इंडिया के द्वारा जो है ये समझौता किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न, वर्ष 2020 के लिए कौन सा देश पाँच सदस्यों में ब्रिक्स ब्लॉक का अध्यक्ष है? तो इसका सही जवाब होगा 82 का ऑप्शन सी रूस। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न, पीटर्सबर्ग डायलॉग संवाद जो हाल ही में चर्चा में था किस क्षेत्र से संबंधित है? तो 83 का जो ऑप्शन ए होगा जलवायु एक्शन। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि बहुमुखी बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान जिसका हाल ही में निधन हो गया, किस फिल्म के लिए उन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार जीता था? तो ये था लाइफ ऑफ पाई। तो ऑप्शन सी इसका सही होगा। तो नेक्स्ट अगर हम लाइफ ऑफ पाई, सॉरी ये इसका नहीं होगा, ये इसका नेक्स्ट जो इसका जो सही होगा वो होगा पान सिंह तोमर। ऑप्शन जो है वो बी इसका सही होगा।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट जो हमारे पास प्रश्न आता है कि जो किस देश में जो है वो को हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने परिणाम आधारित ऋण मेडालिटी के अंतर्गत दक्षिण एशिया का प्रथम ऋणदाता किया है। तो इसका सही जवाब होगा 85 का ऑप्शन सी भारत। तो ऑप्शन सी इसका सही होगा भारत। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न जो है हमारे पास आता है कि 2020 तक किस राज्य ने महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के अंतर्गत सर्वाधिक संख्या में श्रमिकों को रोजदान रोजगार जो है वो प्रदान किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी जो है यूपी। तो उत्तर प्रदेश जो है में जो है सबसे ज़्यादा जो है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के अंतर्गत सर्वाधिक जनसंख्या को जो है वो रोजगार प्रदान किया गया है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आपको जो है इसी प्रकार से जो है हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो है वो अनेक Hpssc Hamirpur board के जितने भी एग्ज़ाम आंसर की जो क्वेश्चन पेपर है उनके आंसर की और लेटेस्ट नोटिफिकेशन जॉब से रिलेटेड हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट जितनी भी नोटिफिकेशन निकालती हैं सभी हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो है वो डिस्कस करते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन आपने जरूर प्रेस करना है, तभी आपको इसका पार्ट थ्री भी जो है वो नोटिफिकेशन के जरिए आपके फ़ोन के में जो है वो मिलेगा। तो दोस्तों इसके बाद जो है ये थे हमारे दस प्रश्न जो थे वो H P sorry current affair से संबंधित थे। तो नेक्स्ट इसका हम डीप एनालिसिस भी करेंगे, कितने प्रश्न किस टॉपिक से आते हैं, किस सब्जेक्ट से आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो 87 हमारे इंग्लिश से शुरू होते हैं, 87 टू 91 तक ये करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है। तो ये आपके पास चार जो है वो वर्ड दिए गए होंगे ए बी सी डी कर कर जो है अल्टरनेटिव्स। तो इसमें आपने सही जो है वो बताना है कि कौन सा है। तो 87 का जो सही आंसर होगा वो इसमें जो है वो कौन सा है, तो 87 का सही होगा ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी क्या है, प्रोप्राइटर्स। तो ये ऑप्शन बी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो 88, तो 88 है आपका मेंटेनेंस किस प्रकार से लिखा जाता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास आता है कि तो इलिगिमेट किस प्रकार से लिखा जाता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास आता है कोलोबरेट किस प्रकार से लिखा जाता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास है 91, तो मिसलिनियस किस प्रकार से लिखा जाता है, तो 91 का ऑप्शन सी होगा। तो उसके बाद अगर हम बात करें कि 92 से लेकर 96 तक जो है आपके पास फिलिंग इन द ब्लैंक्स हैं, तो इसमें अगर हम बात करें तो Priya is not dash for this kind of a job, तो इसका सही जवाब होगा option D cut out. Next अगर हम बात करें let us begin dash a new chapter, तो इसमें ऑप्शन जो है वो होगा बी, तो ऑप्शन बी है विद। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट है कि your bad habits will dash your रंग, तो इसका सही जवाब होगा 85, 95 का ऑप्शन, 95 का ऑप्शन क्या हो सकता है आपने कमेंट कर कर बताना है। तो ये कुछ आंसर हैं जो दो, ये 95 और 96, तो ये आपने बताने हैं। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट 97 टू 101, तो ये जो कुछ प्रश्न है ये आपने चेक करने हैं खुद, क्योंकि इनकी आंसर की आने पर ही इनका जो है बता सकते हैं हम, लेकिन आंसर की इनकी अभी अपलोड नहीं की जा सकती क्योंकि जो है ये कैंसिल कर दिया है। तो आपने बताने हैं कि इनके कौन-कौन से जो है वो सही होंगे। बाकी हम इसको जो है नेक्स्ट पार्ट में जो है अपलोड करेंगे, जो इतना भी ये हम जो है क्वेश्चन स्किप कर रहे हैं। तो अब हम हिंदी से जो है शुरू करेंगे। तो हिंदी में सबसे पहला प्रश्न हमारे पास आता है कि शुद्ध जो शब्द चुनिए, तो शुद्ध शब्द किस प्रकार से चुनेंगे, तो सबसे पहले प्रशंसा, तो ऑप्शन बी नक्षत्र, ऑप्शन सी गुण, ऑप्शन ए। उसके बाद आपके पास आता है भूषण, तो इस प्रकार से लिखा जाता है। टिप्पणी इस प्रकार से लिखा जाता है। तो ये आपने नोट कर लेना कि इस प्रकार से कौन सा वर्ड जो है वो लिखा जाता है। तो उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो 112 का जो है सही आंसर जो है वो होगा आपका ऑप्शन ए, अधिगमन जो है इसका सही है, एक्यूशंस का ऑप्शन ए। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इम्बेजलमेंट, तो इसका सही जो होगा आपका ऑप्शन बी अपवाद। नेक्स्ट एक्सचेंज की अगर हम बात करें तो इसका ऑप्शन ए होगा सही, विनिमय। नेक्स्ट अगर हम बात करें अनोटेड, तो अनोटेड का सही होगा ऑप्शन नंबर बी विमोचन। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कस्टडी, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी संरक्षण। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास कुछ मुहावरे हैं। तो रंग चढ़ना मुहावरे का अर्थ है प्रभाव पड़ना। नेक्स्ट निबंध में उपसर्ग, उपसर्ग बाद में आती है, प्रत्यय पहले आते हैं, तो उपसर्ग बंध, तो ऑप्शन बी इसका सही होगा 118 का। नेक्स्ट अगर हम बात करें रजत में प्रत्यय है, तो मैंने बताया कि प्रत्यय पहले आते हैं, तो रज, रज इसका ऑप्शन बी। देशज का, देश का विशेषण है तो देशवासी, ऑप्शन बी। सप्ताह में, सप्ताह में समास है तो सप्ताह में है तत्पुरुष समास। रात का बहुवचन है तो रातें, ऑप्शन बी। दास। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास आता है कि जो दास का स्त्रीलिंग है तो दासियाँ। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास जो है वो आता है कि नया का तत्सम है तो नवीन, इस प्रकार से लिखा जाता है। अर्थ का पर्यायवाची है तो ये आपने बताना है अर्थ का क्या पर्यायवाची है, क्योंकि इसमें मुझे कुछ ऑप्शन ये गलत लग रहे हैं, वैसे आप कमेंट कर कर बता सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है। तो देखिए ये 2011 के अनुसार 325 है, लेकिन अगर इसकी बात करें प्रति वर्ग स्क्वायर किलोमीटर तो इसका है 382। नेक्स्ट अगर हम बात करें राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किसने लिखा था, तो बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न, राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष हैं तो देखिए राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट यूपीएससी है एक संवैधानिक निकाय, ऑप्शन सी इसका सही होगा। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कर्मचारी चयन आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई, तो इसमें ऑप्शन जो है वो जो आप यहाँ दिए गए हैं ये सभी मुझे डाउटफुल लग रहे हैं, क्योंकि मैंने जब इसके बारे में सर्च किया तो आप जो मुझे इसका आंसर मिला वो मिला 1999। तो दोस्तों आपको अगर इसका सही आंसर मालूम है तो आप कमेंट कर कर जरूर बताएं हमें। तो कथकली नृत्य स्वरूप है तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा केरल का। किस किस वर्ष वर्तमान विदेश व्यापार नीति अस्तित्व में आई, तो इसका ऑप्शन बी होगा कि 2015 में।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न जो है वो आता है कि भारत में जो है वो आधुनिक डाक व्यवस्था की स्थापना किसने की थी? तो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा की गई थी। ये भारतीय सैन्य अकादमी भारत में किस स्थान पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए देहरादून। नेक्स्ट, भारत में सर्वाधिक पावर निर्माता जो है कौन है? तो एनटीपीसी, ऑप्शन बी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें ट्रिपल पी स्टैंड फॉर, तो इसका सही जवाब होगा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, तो ऑप्शन ए इसका सही होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास आता है किस वर्ष प्रतिस्पर्धा अधिनियम लागू किया गया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 2002 में। नेक्स्ट, किस वर्ष किस आयु की किशोर कन्याओं के सशक्तिकरण के लिए जो सबला योजना है वो है? तो इसका सही जवाब होगा सबला योजना जो है ये है दो जो 11 से 18 वर्ष की किशोर कन्याएं हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आईसीएमआर पहले जाना जाता था, तो इसका जो सही जवाब जो है वो है Imperial Medical Institute of India. अगर इसका आपको कम सही जवाब पता है तो आप बताइए, क्योंकि ये मैं जो मैंने पढ़ा था उससे रिलेटेड मैं बता रहा हूँ, लेकिन शायद इसका ये जवाब ना हो क्योंकि मुझे ये ध्यान है कि इसका ऑप्शन सी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें एफडीआई मीन्स, तो एफडीआई ऑप्शन इसका सही जो होगा तो ये होगा foreign direct investment, option C. Next, Bharat के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों और अन्य कितने न्यायाधीश होते हैं? तो देखो मुख्य न्यायाधीश एक है और अन्य जो है वो पहले थे थर्टी, टोटल मिलाकर हो गए थर्टी वन, लेकिन अब जो है इसमें चार शामिल किए गए हैं तो थर्टी फोर इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी। ठीक है। नेक्स्ट, श्रमवीर पुरस्कार अब जाना जाता है, तो इसका सही जवाब जो है वो मैं ऐसे ही गैस कर कर बता रहा हूँ, तो ऑप्शन ए हो सकता है। अगर आपको इसका सही जवाब मालूम है तो आप भी कमेंट कर कर हमें जरूर बताएं। नेक्स्ट प्रश्न, ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया भारतीय प्रसारण निगम है, तो All India Radio, option A इसका सही होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि जो निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश का अपना विधानमंडल है? तो देखिए इन दोनों का ही जो है अपना विधानमंडल है, ए और बी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि भारत निर्माण एक कार्यक्रम निम्न में से किसके निर्माण के लिए है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, नई राष्ट्रीय टीकाकरण संस्था नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए नई दिल्ली। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि भारतीय समुद्र विश्वविद्यालय है एक, तो ये है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, ऑप्शन बी इसका सही होगा। सिंधु जल संधि भारत और जो है पाकिस्तान के बीच है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि सेंट्रल एडोप्शन रिसोर्स अथॉरिटी केंद्रीय अभिग्रहण संस्थान प्राधिकरण किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है? तो इसका सही जवाब होगा महिला और बाल विकास मंत्रालय, ऑप्शन ए। अर्जुन अवार्ड किस क्षेत्र से संबंधित है? तो खेलकूद। चंडीगढ़ शहर का वास्तुकार का सृजन है, तो ऑप्शन ए इसका सही होगा, सॉरी ऑप्शन सी ली बर बर्बुजियर, ली कारबुजियर। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि निम्न में से कौन सा सिंधु घाटी का जो है स्थल नहीं है? तो कालीबंगा है, रोपड़ है, धौलावीरा है, लेकिन जो चेन्नई है ये नहीं है। नेक्स्ट, प्राचीनतम ऋग्वेद जो धार्मिक ग्रंथ है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए ऋग्वेद, सबसे पुराना जो है यही है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अंग महाजनपद की जो है राजधानी है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है आपका वो होगा बी चंबा, ए चंपा। मौर्य वंश का संस्थापक कौन है? तो चंद्रगुप्त मौर्य। और अजंता चित्रकला किस काल से संबंधित है? तो गुप्त काल। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें पृथ्वी राजसो किस के द्वारा लिखी गई? तो चंद बगदाई के द्वारा लिखी गई। किस बहमनी शासक ने जालिम की उपाधि दी गई थी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है वो बी हुमायूं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, तो ये था बैरम खां। नेक्स्ट अगर हड़प्पा हड़प नीति के अंतर्गत किस राज्य राज्य की कुव्यवस्था के कारण सम्मिलित किया गया, तो इसका सही जवाब होगा सतारा। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है निम्नलिखित में से किसे युवा बंगाल आंदोलन प्रारंभ किया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है D Henry L B Derozio के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न एटीन नाइन्टी थ्री में किसने शिकागो में धर्मों के सांसद में उपस्थिति दी थी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, तो ऑप्शन ए जो आपका आता है ऑप्शन ए, तो इसका सही जवाब होगा विवेकानंद। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हस्ता जो है हस्ताक्षरित हुआ था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी नाइनटीन थर्टी वन। किस वर्ष महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे? तो इसका सही जवाब होगा नाइनटीन फिफ्टीन।
नेक्स्ट प्रश्न अगर बात करें किस वर्ष आज़ाद हिंद फौज इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना हुई थी, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी जो है 1942 में। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि कौन सा सबसे छोटा ग्रह है, तो बुध है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है, तो दूरी की। और निम्न में से कौन सा हमारे वायुमंडल में सर्वाधिक प्रतिशत है, तो नाइट्रोजन का है। उसके उसके बाद इस वीडियो का सबसे लास्ट क्वेश्चन, दक्षिणी अर्धगोलार्ध में सबसे लंबा दिवस है, तो इसका सही जवाब होगा 21 जून। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट कर कर जरूर बताना। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करना, और पार्ट थ्री जो है वो इसका जल्द ही आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।